Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे एक ऐसा टॉपिक जो आपके फर्स्ट पेपर के लिए भी इम्पोर्टेंट है और सेकंड पेपर के लिए। फर्स्ट पेपर के नज़रिए से कहें तो वो हमारे पर्यावरण वाले पोर्शन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वहीं सेकंड पेपर की बात करें जो सामाजिक विज्ञान है उसके लिए और प्लस विज्ञान, ये दोनों के लिए ही इम्पोर्टेंट है। क्या है उत्पत्ति के भेद? देखिए, हर चीज की एक उत्पत्ति होती है, वो उत्पत्ति किस प्रकार से होती है यही हम पढ़ेंगे, यानी कि उत्पत्ति के भेद। तो यहाँ देख रहे हैं कि मैंने ग्राफ बनाया है उत्पत्ति के भेद। उत्पत्ति के भेद जो है, उत्पत्ति को हम देखें तो वो चार प्रकार से होते हैं। कैसे? अंडज, स्वेदज, उद्भिद, जरायुज। अब इनको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं। अंडज क्या है? जो जीव अंडे से उत्पन्न होते हैं वो आपके क्या कहलाते हैं? अंडज कहलाते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो देखिए चिड़िया, चिड़िया का कहने का मतलब यहाँ पे समक्ष पक्षी जाति आ जाएगी, चिड़िया है, कुछ रेंगले वाले प्राणी आ जाते हैं, सांप है, तो ये सब क्या है आपके, ये अंडे से उत्पन्न होते हैं, इसलिए इनको अंडज कहा जाता है। वैसे अगर संस्कृत में आप चले जाएंगे तो अंडज मछली का पर्यायवाची है। वहीं हम विज्ञान के नजरिए से इसे देखें तो अंडज हमारे वो जीव होते हैं जो अंडे से उत्पन्न होते हैं। अब देखिए यहाँ पे आ गया स्वेदज। स्वेद में होता है पसीना, जो पसीने से उत्पन्न हो, स्वेद में पसीना, और जो पसीने से उत्पन्न हो वो आपके कहलाते हैं स्वेदज। जैसे आपके होते हैं जुआ, जो बालों में अक्सर देखने को मिलता है, जुआ, पिस्सू, पिस्सू, पिस्सू जो आपने कुत्ते बिल्लियों को देखा होगा, उनके बॉडी में एक कीटाणु रेंगते रहते हैं, उड़ते भी हैं, वो पिस्सू होते हैं, उड़ते भी रहते हैं, तो वो भी उनके पसीने से ही उत्पन्न होते हैं। फिर आपका आता है खटमल, जो मानव के पसीने से चारपाइयों में अक्सर आ जाते हैं, तो ये खटमल क्या है? ये आपके जुआ, पिस्सू, खटमल, ये है आपके स्वेदज कहलाते हैं। अब देखिए आप सोचेंगे कि प्रश्न कैसे आएगा। प्रश्न आपका आएगा कि स्वेदज को छांटिए, चार ऑप्शन दिए रहेंगे, तीन अलग होंगे और एक ये जो तीन एग्जाम्पल मैंने दिए हैं इनमें से एक होगा, तो आपको ये छांटना होगा इसमें स्वेदज कौन सा है। एक और प्रश्न, जरायुज अंकुरण किन वनों में पाया जाता है? तो आप यहाँ पे देख रहे हैं जरायुज, यही प्रश्न बनकर आएगा और आपको छांटना होगा किन वनों में होता है। तो हम एक एक करके देख ही रहे हैं। अब आ जाते हैं उद्भिद पर। उद्भिद जो भेद कराए, भेद अर्थात फोड़ कराए। आपने देखा होगा कि बहुत सारी चीजें हैं जो जमीन की तलहटी को फोड़कर बाहर निकलती हैं। आपने देखा है जो फसल होती है, हम कोई भी बीज अगर बोते हैं तो वो फसल जो हमने मिट्टी के अंदर बोई है वो मिट्टी को फोड़ती है और उससे बाहर निकलती है, उस मिट्टी के फोड़कर बाहर निकलती है। इसलिए क्या होता है, वो जमीन फोड़कर उत्पन्न होता है, जिसे हम उद्भिद कहकर बुलाते हैं, जिनमें आपकी फसल आ जाती है।
फसल, और चाहे आप कुछ भी ले लीजिए, फसल में सभी तरह के बीज आ ही जाते हैं आपके बीज। यह क्या है, उद्भिद हो गए जो मट्टी को फोड़कर बाहर निकलते हैं और इससे इनका निर्माण होता है। और यही उद्भिद से एक बात और आपको मैं बता दूं कि आपने देखा होगा कि आप चने को भिगो दीजिए, उससे जो व्हाइट कलर का निकलता है, मान लीजिए हमने एक चना ले लिया ये, तो इसमें से एक व्हाइट कलर की निकलती है, तो ये क्या कहलाता है, ये, ये आपका जड़ है या तना, आप बता सकते हैं। ये जो निकलता है सबसे पहले व्हाइट कलर का एक छोटा सा धागा नुमा, ये होता है आपका जड़, इसे हम मूलांकुर कहते हैं। मूलांकुर, यहाँ पे ये बता देना जरूरी है। इस मूलांकुर के बाद जब इस मूलांकुर को थोड़ी सी मिट्टी का अंश मिलता है तब इसमें से ऊपर की तरफ से एक और चीज निकलती है, और ये जो निकलता है इसे कहते हैं हम प्रांकुर। प्रांकुर, और ये प्रांकुर मूलांकुर से जड़ बनता है। जो सबसे पहले निकलता है वो मूल, मूल होता है, मूलांकुर, उससे जड़ बनता है। जो इस जड़ में मिट्टी लगने के बाद बाहर आता है उससे बनता है आपका तना। ठीक है, यहाँ पे उद्भिद से ये याद आ गया, बता देना जरूर जरूरी थी। प्रश्न यहाँ से भी आता है, मूलांकुर किसे कह सकते हैं, आपके ऑप्शन आपके सामने होंगे, और या प्रांकुर किसे कहते हैं ये आपको बताना होगा। अब देखिए जय जरायुज, जरायुज होता है जो गर्भ में उत्पन्न हो, जो गर्भ में उत्पन्न होते हैं और विकसित रूप में आपको प्राप्त होते हैं, जैसे मानव। मानव मानव का शरीर जो होता है वो पूरी तरह से गर्भ में ही विकसित हो जाता है, उसके बाद ही वो बाहर आता है। आपके मानव आ जाते हैं, इसमें बहुत सारे पशु आते हैं जो बच्चों को जन्म देते हैं, यानी कि पूरे स्तनधारी प्राणी आपके इसी में आ जाते हैं। और देखिए अंडज की हमने बात की तो आपकी चिड़िया आई, चिड़िया में आपका देखें चमगादड़, चमगादड़ यह आपका एक क्या है, अपवाद स्वरूप प्राणी है, तो ये किसमें आता है आपका, ये जरायुज अंकुरण में आएगा। ये बात ये नहीं कि पक्षी आ गया तो चमगादड़ पक्षी है तो हम इसी में डाल देंगे, नहीं, क्योंकि चमगादड़ बच्चे देता है, अंडे नहीं देता पक्षी होते हुए भी, तो ये आपका जरायुज अंकुरण में आ जाता है चमगादड़, चमगादड़। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मानव हो गए, पशु हो गए, और वनों में देखिए यहाँ से सबसे बड़ी बात है, वन से पूछेगा तो आपके जो मैंग्रोव वन है, मैंग्रोव वन कहाँ होते हैं, ये सुंदरवन के डेल्टा में पाए जाने वाले वनों को मैंग्रोव वन करते हैं। और यहाँ की जो भूमि होती है वो दलदली होती है, तो इस दलदली भूमि में जो बीज जाएगा तो वो अंकुरित नहीं हो पाएगा, इसलिए नेचर ने इनको भी, इनके जो बीज होते हैं इनको फलों में ही अंकुरित कर देता है। और यही अंकुरण जब बड़ा होता है फल से गिरकर जमीन पे एक पौधे का रूप लेता है, यानी कि मैंग्रोव वन जो होते हैं उनमें जरायु अंकुरण होता है। जब पौधा विकसित हो जाता है उसे जमीन की जरूरत पड़ती है तब वो जमीन पर गिरता है और वहां पे विकसित होता है। तो ये आगे हो गए। देखिए यहाँ से अपवाद वाले जो वर्ड, देखिए कहीं से भी आपका जो टॉपिक होता है उसमें अपवाद वालों को ही उठाया जाता है ताकि आप भ्रम में पड़े कि आप डालेंगे किसमें। जैसे आपके चमगादड़ है, मैंग्रोव है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद करिएगा।
बीज में सबसे पहले जो निकलता है वो मूलांकुर होता है, ये भी याद होना चाहिए, और जो बाद में निकलता है वो प्रांकुर होना। मूलांकुर जो आपको सबसे पहले दिखाई देता है, जिसे हम अंकुरित बीज के रूप में जानते हैं, जो आपको अंकुरण दिखाई देता है वो जड़ होता है। तो फ्रेंड यहाँ से केवल इतनी ही बात बतानी थी आपको। कैसी लगी वीडियो एक बार कमेंट करके हमको जरूर बताएं। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।